नमस्कार दोस्तों एक बार पिर से आपका स्कॉलर है इस तरफ मितर अवद में दोस्तों अब यदि दिए हमें एक पुटा ग्राम तरी श्कॉल आया है हमारे खर में एक साफ दे कर जाया है आई दिए वह का साफ है हमारे खर में एक साफ है हमारे खर में एक साफ है हमारे तो दोस्तों हम पहुंच चुके है अपने लोकेशन पर आये देखते हैं कि साफ कहा पर है हमारे खर देखते हैं कि साफ है तोस्तों है किसमें हैं अरी किछुड़ कि नुमें ने बताया हमेज़ दूरू साथ देखने इनों ने मुर्गी का जड़वा बना हुआ है उसमें है देखते हैं कि यह कौन साथ है यह है यह है दोस्तो रेट स्नेक जिसे हम धामन के नाम से जानते हैं और यह स्लेंडर के पीछे कि नीचे बैठा हुआ है चुक कर दोस्तों यह नौन मेनमस बिना जहर का साथ है यह पर यह बहुत तेज बाइट कर सकता है यह बहुत जगहरे जख्म दे सकता है यह और देखिए कि पकार यह बाइट करने की पुशिश कर रहा है और यहां पर हमने इस रेट स्नेक का कि अधर बहुत बुश्य कर दिया है कि अधर बहुत एंग है और यह है इंडियन रेट मैंक काफी फुर्टिला और तेज और देखें किस प्रकार यह अपने आपको बचाने के लिए और देखें किस प्रकार बाइट कर रहे हैं और यह काफी अग्रेसिव लग रहे हैं और बार बार बाइट करने के कोशिश कर रहे हैं यह देखिए और यह हमने इसका रहे हैं और यह देखें कि हमारे तुर्ट साफ देखने के मिला है ते इस साफ हमें रिस्कू कर लिया है अब आये देखते हैं कि दुद्रा साफ वापी में है यह दो किसी को समझ लिया होगा का भी आ इसमें और यह है एक इंडियन स्पैक्टिकल कोब्रा यह वाख़ी में यहां दो काप है और यह यहां पर एक और साफ इंडियन स्पैक्टिकल कोब्रा जो सायद मुल्गी के धर्वे में मुल्गी के चुलो को खाने के लिए इस आप आ गये यह है एक इंडियन स्पैक्टिकल कोब्रा जिसमें में तोक्सिस नमाद वेनम पाया जाता है बहुत ही कतार्नाच और बहुत ही जहरीला साफ है इस नमाद में दोस्तों इसे भार्ती नाज दूमी केववन नाज दूदनाग आदी नाम चानते हैं इसको और दोस्तों आइद के शुआ की दूम 463 डा। को देखकर आप लोग की इसको इस प्रगार पगंदी की कोशिक्ण ना करें क्यूकि हमने इसके पगंदा की प्रस्थिशंण